राधे राधे फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। सुबह के साढ़े छः बज रहे हैं। आप देख सकते हो सूर्य नारायण भगवान निकल तो आए हैं, लेकिन जो मकान बने होते हैं, बिल्डिंग बनी होती है, उनसे हमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो आज है सोमवार और तारीख है एक, और देखिए काव कै, कौआ कैसे उड़ के जा रहा था। बहुत अच्छा लगता है सुबह का नज़ारा। तो बस यहाँ पे हमने सुबह का आपका नज़ारा दिखाया, आपको सूर्य नारायण भगवान के दर्शन कराए। उसके बाद बस हमने थोड़ा यहाँ पे टहला। तो सुबह जल्दी जगने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। अगर सुबह जल्दी जग जाओ तो काम भी घर के सारे जल्दी से हो जाते हैं। सुबह जगना एक अच्छी ही आदत होती है, अच्छी एक घर में एक अच्छी ही बरकत लाती है। सुबह जल्दी जग जाए तो महिला अच्छे से काम भी कर पाते हैं और अपना सारा काम टाइम पर ख़त्म हो जाता है। भाग दौड़ भी नहीं करनी पड़ती है जल्दी जल्दी। तो इसी वजह से जल्दी महिला को जगना चाहिए, घर में बरकत हो, तरक्की हो। तो उस वजह से बस हम टहल के आए और फिर हमने देखा कि अपना सोमवार है, बाल भी धोना है। तो फिर हम बाथरूम को यहाँ पे साफ़ करने चले। मैंने कि चलो आज पूरा बाथरूम क्लीन करते हैं। ऐसा है सोमवार के दिन एक हफ़्ते में हम, वैसे तो हम सोमवार को शुक्रवार को बाल धोते हैं, तो मैंने सोचा कि बाल धोने से पहले हम अपना पूरा बाथरूम क्लीन कर लेते हैं। ऐसी अवस्था में लेकिन हमारा मन नहीं कर रहा था, लेकिन हमें करना ही पड़ेगा, कोई और क्यों करेगा हमारा काम, तो हमारा काम होता है वो हमें स्वयं करना चाहिए। लेकिन बहुत सावधानी से हमने यहाँ पे किया था। और बाथरूम जब बाल्टी में हमने पानी चलाया, उसमें थोड़ा सा हमने सर्फ मिला लिया था, उसी से हम यहाँ पे एक जूना लिया हमने, जो हमारा बाथरूम का रहता है, उसी से हमने सारी टहल साफ़ की। उसके बाद फिर हमने यहाँ पे सोचा लैट्रिन को हाथ के हाथ ही साफ़ कर देते हैं, क्योंकि आज बाल धोना है, सब कुछ आज हम साफ़ ही कर देते हैं। और दो एक, एक हफ़्ते में एक बार ये काम हो जाए तो फिर अच्छा रहता है। हफ़्ते में दो बार भी कर सकते हो, क्योंकि सोमवार और शुक्रवार को बाल धोते हैं तो हम दो बार कर देते हैं। फिर साफ़ सुथरा बाथरूम अच्छा रहता है, पूरा घर ही क्लीन करना होता है सोमवार के दिन। और अभी बच्चों की छुट्टी चल रही है, नए स्कूल में एडमिशन कराना है, तो इसलिए हमें टाइम मिल रहा है। और बिल्कुल हमें बहुत आराम आराम से किया ताकि हमारा पैर ना पैर ना फिसल जाए। बहुत हमें सावधानी रखनी पड़ी यहाँ पे, क्योंकि टहल जो होता है बहुत ज़्यादा चिकना होता है और फिसलने का डर भी रहता है। तो देखिए नीचे और घर आके घर में देखा तो हमने बिल्कुल घर भी हमारा क्लीन था, क्योंकि बहन ने हमारी ने झाड़ू पोछा कर दिया था। रात को ये लेके आई थी सब्जी, और यहाँ पे यह लौकी, टमाटर, खीरा। तो साथ के साथ जो सब्ज़ी बाज़ार से आती हैं तो उनको हम यहाँ पे साफ़ करके रख देते हैं। जो धोने वाली होती हैं उन्हें धो के रख देते हैं ताकि उनका पानी निकल जाए, जो बाहर से गंदगी लगी आती है इन पे जो वो, वो होती है वो निकल जाए।
तुरंत बाहर से जो भी कुछ चीज़ आए वो तुरंत धो के हमें रखनी चाहिए अपने फ्रिज में। संडे के दिन ही हम सब्ज़ी मंगा के रख लेते हैं ताकि सुबह की तारी तैयारी सारी हम कर लें खाने की। तो हमने पालक भी बना मंगाया हुआ था, पालक को हमने कट के काट के रात को ही रख दिया था ताकि सुबह थोड़ा खाना बनाने के लिए जल्दी रह हो जाता है। ये एक दो काम रात को ख़त्म करके रख दो तो सुबह बहुत जल्दी हो जाता है। और यहाँ पे मैंने पूजा के सारे बर्तन धो धा के यहाँ पे मैंने धूप पूरे घर में दिखा दी है, धूप भी जला ली है। गौ ये ना गौ चंदन है, इसमें थोड़ा सा देसी घी लगा के आप जलाओ तो बहुत ज़्यादा खुशबू आती है इसकी। तो बस पूरे घर में ये मैंने यहाँ पे धूप बत्ती दिखा दी है। और बस यहाँ पे हम माला करेंगे दोनों बहन। पूजा करने के बाद फिर ये मैं हरहर की दाल और पालक साथ में बना रही हूँ। हरहर की दाल और पालक ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और पौष्टिक भी होता है। और इस टाइम पे मैं हरी सब्ज़ी ही थोड़ी सी ज़्यादा खा रही हूँ क्योंकि लौकी भी मंगाया हुआ था मैंने, पालक भी मंगाया हुआ था। हरी हरी सब्ज़ी खाऊंगी तो स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। चाहे आप प्रेग्नेंट हो या ना हो, लेकिन हरी सब्जियां हमें खानी चाहिए, बच्चों को भी खिलानी चाहिए। दाल इसलिए डाल दे रही हूँ ताकि बच्चे खा खा सकें, क्योंकि फिर खाली पालक नहीं खाते हैं। तो बस दाल को मैंने अच्छे से दो बार यहाँ पे वॉश कर लिया है। अरहर की दाल को अगर अच्छे से धोएंगे ना दो से तीन बार तो इसमें से ना पीलापन होता है वो निकल जाता है। वैसे तो ये दुकान की है, वैसे काफ़ी अच्छी दाल है। और देखिए पालक को मैंने रात को कट करके फ्रिज में रख दिया था। ये है आधा किलो पालक, ये थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा दाल में क्योंकि दाल भी मैंने काफ़ी क्वालिटी में डाली है, एक कटोरी दाल डाली है। तो मैं इसमें से आधा ही पालक डालूँगी और आधा मैं पालक के पराठे बना लूँगी। तो ये हमारा आज होगा खाने में मेन्यू, पालक के पराठे, दाल पालक और इसके साथ बना देंगे थोड़े से चावल, क्योंकि दाल पालक तो वैसे भी पतला ही बनेगा। तो देखिए धो के पहले मैंने डाल दाल डाल दिया था और फिर उसके बाद डाला मैंने पालक। यहाँ पे कर दूँगी इसमें एक गिलास पानी, क्योंकि पालक से भी थोड़ा सा पानी निकलता है। और इसको ना एक से दो दो सीटी आने तक ये पक जाती है दाल और पालक। तो बस आती है बारी तड़के की। यहाँ पे लिया है सरसों का तेल, लोहे की कढ़ाई से हमें आयरन मिलता है। तो बस यहाँ पे आजकल मैं लोहे की कढ़ाई में ही यहाँ पे सारी सब्जियाँ बना रही हूँ। तो वैसे एक लाल मिर्ची डाली और यहाँ पर डाल दी प्याज। हरी मिर्ची नहीं डाली है क्योंकि ज़्यादा तीखा भोजन हो जाता है तो उससे मेरे बच्चे और मुझे भी नुकसान होता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे हरी मिर्च नहीं डाल रही हूँ। उसके बदले मैं थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल दूँगी। यहाँ पे डाला है मैंने एक टमाटर। टमाटर को मैंने बहुत छोटा छोटा काटा हुआ क्योंकि जो इसके छिलके हैं ना वो आराम से गलते नहीं हैं। तो बस डाल दिया है नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दूँगी, थोड़ा सा डालूँगी हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर। तो बस ये सारे यहाँ पे नॉर्मल से मसाले डाले हुए हैं जो मैं डेली ही यूज़ करती हूँ ये मसाले। तो बस मसाले डालने के बाद अच्छे से हम मिलाएंगे। और लाल मिर्ची भी इस टाइम पे मैं बहुत ज़्यादा कम ही खा रही हूँ।
तो बस यहाँ पे मिला लेंगे सभी मसालों को, अच्छे से पकाएंगे। और टमाटर अच्छे से पकेगा तभी हमारे मसाले अच्छे से पक जाएंगे। आप देख सकते हो टमाटर भी अच्छे से मैश हो गया है। उसके बाद डाला है हमने दाल और पालक। आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से दाल और पालक घुल गए थे और बहुत अच्छी तरीके से ये बनते भी हैं। बहुत खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। अभी थोड़ा सा गाढ़ी है दाल, तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तो देखिए इतनी पतली मैंने दाल रखी है, ज़्यादा पतली नहीं करूँगी। अब इसे एक दो बॉयल आने तक पका लूँगी। बस मेरी यहाँ पे दाल बन के तैयार हो जाएगी। उसके बाद करती हूँ मैं यहाँ पे पराठे की तैयारी। तो यहाँ पे लिया है मैंने गेहूं का आटा, नमक डाल लिया है और पालक तो था ही। पालक को भी अच्छे से धो लिया था, पानी निकाल दिया था सारा पालक का। तो बस अच्छे से आटे और नमक को मिला लूँगी पालक में। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके पानी डालूँगी क्योंकि पालक से ना पानी निकलता है तो आटा बहुत ज़्यादा गीला हो जाता है, फिर ना पराठे बनने में दिक्कत आती है। तो बस यहाँ पे आटा लगा लिया है, थोड़ा सा टाइट आटा लगाते हैं पालक का। तो देखिए यहाँ पे अच्छे तरीके से आटा लगाया मैंने। और जो रिफाइंड की थैली पड़ी हुई थी उसमें थोड़ा ऑयल था तो मैंने इस पर लगा लिया आटे पर। तो बस हम यहाँ पे स्टार्ट कर देते हैं पराठे बनाने की तैयारी। तो यहाँ पे छोटे छोटे पराठे बना रही हूँ क्योंकि आटा है ना थोड़ा सा गीला होने के बाद उस पर था, तो मैंने यहाँ पे छोटे छोटे पराठे बनाए। और इसमें ना पालक ज़्यादा था, आटा कम था, इसीलिए यहाँ पे ऐसे फटा सा बना है। अभी इसको मैं दस मिनट के लिए रख दूँगी ना आटे को, तो फिर अच्छी तरीके से बनेंगे पराठे। लेकिन इन्हें जाना है काम पर, तो मैं इसलिए इनके लिए ना खाना तो लगा ही बना ही देती हूँ जल्दी से ना, रखने का टाइम नहीं है आटे को दस बीस मिनट। और ऐसा है देखिए यहाँ पे बना लिए मैंने पराठे बना लूँगी। ऐसे छोटे छोटे पराठे भी खाने में अच्छे लगते हैं, थेपले। बहुत लोग ना ऐसे मेथी के थेपले, लेकिन ये है पालक के हैं तो इन्हें मैं पालक के पराठे ही बोलूँगी। आज मैंने लंच में नाश्ते में तो कुछ नहीं बनाया है, बस ये नाश्ता लंच सब चीज़ एक ही हो जाएगा, एक ही साथ हम कर लेंगे। आज दो दो बार का काम नहीं रहेगा क्योंकि एक साथ मैंने कई सारी चीज़ें बना दी हैं। खाना भी बन गया, चावल भी बन गए, फिर यहाँ पे पराठे भी बन गए। मैंने कहा आप सीधा आप ना खाना ही खा लेना। तो बस देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे छोटे छोटे पराठे बनाए थे, बहुत ही ज़्यादा मीडियम, मतलब ज़्यादा बड़े नहीं बनाए थे। क्या हुआ, क्या होता है ना, ये पालक के पराठे बेलने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। जब आपका आटा गीला होने लगता है ना तो इस वजह से ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं हो पाता है। तो बस यहाँ पे अच्छी तरीके से ऑयल लगाकर और इसको कड़क तरी, कड़क तरीके से सेक दूँगी। ये इसको ना आप चाय के साथ खाइए, आप दाल के साथ खाइए, दही के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आज मैंने सब कुछ हरा हरा बनाया हुआ है।
तो ये है मेरी थाली, चावल, सलाद, पराठा, दही भी ली है मैंने चीनी डाल के। यहाँ पे दाल भी ले ली है जो मैंने दाल पालक बना हुआ था। तो मेरा छोटा सा वीडियो है, आपको पसंद आया होगा उम्मीद करती हूँ। पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। और इस वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ, कल मिलेंगी न्यू वीडियो में। चलिए मिलती हूँ कल, बाय बाय।